उस वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा जिसके विकर्ण की लंबाई छः सेंटीमीटर है। आपको डायगोनल दिया गया है, एरिया आपसे पूछा गया है। तो देखो इसको हम विकर्ण बोलते हैं, ये जो हमारा होता है तिरछी लाइन, इसको हम विकर्ण बोलते हैं। ये हमें छः सेंटीमीटर दिया गया है और हमसे पूछ रहा है ये जो हमारा वर्ग है इसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो बच्चों अगर आपको एरिया निकालना है तो ध्यान रखिए एरिया बराबर क्या होता है, जो विकर्ण होता है उसका वर्ग, विकर्ण को हम डायगोनल बोलते हैं, और डिवाइड बाय टू, टू से इसको डिवाइड कर देंगे। तो विकर्ण कितना हमें दिया गया है छः, तो ये बच्चों छः का वर्ग मतलब छः की छः में गुणा और भाग हम इसको दो से कर देंगे। दो से छः आपका तीन बार कटेगा, आपका कितना बचा छः तीन अट्ठारह, अट्ठारह square centimetre. Option number D आपका राइट आंसर है। कभी भी आपको ऐसा प्रश्न दिया जाए और आपको विकर्ण इसका दे के रखे और क्षेत्रफल पूछ ले तो बस ध्यान रखना एरिया बराबर क्या होता है, विकर्ण जिसको हम डायगोनल कहते हैं, और इस विकर्ण का वर्ग और भाग दो। या फिर आप ऐसे भी याद कर सकते हो कि विकर्ण की विकर्ण से गुणा और डिवाइड बाय दो, तब भी आपका आंसर ठीक आएगा जिसको वर्ग नहीं पता है। तो ध्यान से देखिए प्रश्न, किसी आयत की लंबाई में दस परसेंट की वृद्धि और चौड़ाई में दस परसेंट की कमी कर दी जाए तो उसके क्षेत्रफल में कुल कितने प्रतिशत की कमी या वृद्धि होगी, हमें ये बताना है। ठीक है, अगर टेन परसेंट इंक्रीज और टेन परसेंट डिक्रीज, तो पहले एक बात समझ लीजिए, लंबाई जो है यहाँ पे टेन परसेंट क्या की जा रही है, इंक्रीज किया जा रहा है, बढ़ाया जा रहा है, और चौड़ाई जो है वो टेन परसेंट डिक्रीज करा जा रहा है। तो ध्यान रखिए जब लंबाई और चौड़ाई में समान इंक्रीज और डिक्रीज परसेंटेज किया जाए तो ऐसी कंडीशन में हमेशा कमी ही निकलती है, क्षेत्रफल हमेशा कम आता है। और वो कमी प्रतिशत क्या होती है, वो कमी प्रतिशत होती है जो भी आपका लंबाई और चौड़ाई प्रतिशत आपको दिया गया है, दोनों के आपस में गुणा कर दीजिए और इसको भाग सौ से कर दीजिए। ठीक है बच्चों, चलिए इसको हल कर देते हैं। दस दशाम सौ डिवाइड बाय सौ इज इक्वल टू कितना आपका वन परसेंट की यहाँ पर कमी होगी। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर। याद रखने योग्य बातें यह है कि लंबाई हमेशा और चौड़ाई अगर समान बढ़ाई और कमाई हो रही है, समान उसको बढ़ा रहे हैं और कम कर रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में हमेशा कमी ही होगी। कि लंबाई में अस्सी प्रतिशत की वृद्धि और चौड़ाई में पचास प्रतिशत की कमी करती जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। तो बच्चों याद रखना, जब हम लंबाई हमें दे रखी है अस्सी प्रतिशत की वृद्धि, तो जो वृद्धि है उसको हम प्लस में रखेंगे और जो हमारी कमी है उसको हम माइनस में रखेंगे, माइनस के पचास प्रतिशत। हमसे बताना क्षेत्रफल में, तो अगर हमें क्षेत्रफल में निकालना हो तो ध्यान रखना लंबाई प्लस प्रतिशत प्लस चौड़ाई प्रतिशत और प्लस लंबाई प्रतिशत गुणा चौड़ाई प्रतिशत और भाग हम सौ करेंगे। तो यहाँ से बच्चों हमें लंबाई अस्सी प्रतिशत दी है, चौड़ाई हमारी कम है तो माइनस में लिखेंगे, माइनस में पचास प्रतिशत और माइनस लंबाई गुणा चौड़ाई करेंगे तो प्लस माइनस माइनस होता है, तो माइनस अस्सी गुणा पचास बटे में सौ प्रतिशत। अस्सी में से पचास गए आपका तीस प्रतिशत बचेगा और माइनस जीरो से दोनों जीरो कैंसिल हो जाएगा, आठ पंजे माइनस के चालीस आपका, तो माइनस के चालीस और प्लस के तीस, तो कितना बचेगा आपको बच्चों माइनस के दस प्रतिशत। माइनस का निशान दिखाता है कि क्षेत्रफल में कमी हो रही है, दस प्रतिशत की कमी, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर। ये फॉर्मूला आप याद रखिएगा। बच्चों जब ऐसे प्रश्न पेपर में आएंगे तो कैसे करेंगे, किसी संख्या का तीन बटे सात का एक बटे चार का दो बटा पाँच यदि पंद्रह है तो वो संख्या क्या होगी। तो आप मान लीजिए कि हमारी संख्या एक्स है, एक्स का तीन बटे सात मतलब तीन बटे सात से गुणा, का का मतलब गुणा होता है बच्चों, का एक बटा चार और फिर गुणा में का दो बटा पाँच बराबर किसके है, पंद्रह के है। अब हमें ये एक्स का मान बताना है, तो अगर यहाँ पे कुछ कट रहा है तो काट दीजिए, दो ही कम दो, दो दूनी चार, तो x बराबर आपका क्या होगा, पंद्रह गुणा, इधर जो भी संख्या है आपकी नीचे डिनोमिनेटर में है, हर में है, इन सब की पंद्रह से गुणा होगी, पंद्रह गुणा सात गुणा दो और गुणा पाँच, और इसको डिवाइड भाग करेंगे जो ऊपर यहाँ पे अंश में है, न्यूमरेटर में है, जो कि केवल तीन बचा हुआ है, तो तीन पंजे पंद्रह। अब इन सब की हम गुणा करेंगे, गुणा करने पर ये देगा आपको पंजो पंजो पच्चीस दूनी पचास सत्ते तीन सौ पचास, तो वो संख्या हमारी तीन सौ पचास है। एक्स की वैल्यू ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर। टेम्परेचर को मेजर करने के लिए हमारे पास तीन यूनिट होते हैं, डिग्री सेल्सियस, डिग्री फारेनहाइट और डिग्री केल्विन। अब इन तीनों का अगर एक दूसरे में इंटरचेंज करना हो तो उनके बीच में एक रिलेशन होता है कि degree Celsius upon five is equal to होता है Fahrenheit minus thirty two upon में नाइन और is equal to होता है K minus two hundred seventy three upon five. इस रिलेशन से हम किसी को भी किसी में चेंज कर सकते हैं। जैसे क्वेश्चन में कहा कि मानव शरीर का जो तापमान है नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स होता है, तो उसको केल्विन में बताओ कितना होगा। तो ये हमारा फारेनहाइट की वैल्यू दे रखी है, ये फारेनहाइट की वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे। एफ की वैल्यू पुट करने पर 98.6 माइनस थर्टी टू हम करेंगे तो ये हमें 66.6 मिलेगा upon nine is equal to K minus two hundred seventy three upon five. यहाँ से नाइन से इसको कैंसिल कर देंगे जो कि हमें सेवन पॉइंट फोर देगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे seven point four into five is equal to, cross multiply करेंगे थर्टी सेवन हो जाएगा, तो के is equal to हमारा थर्टी सेवन और ये माइनस इधर आके प्लस हो जाएगा two hundred seventy three is equal to three hundred ten kelvin. Option number D आपका राइट आंसर है। सो वीडियो को लाइक करें, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा।